हेलो स्टूडेंट्स, आज हम लोग English Grammar में पढ़ेंगे use of can and could. Modals हैं ये, मॉडल ऑक्सिलरीज के अंदर आते हैं ये। कैन कहाँ कहाँ यूज होता है? पहले जो है शक्ति या योग्यता या क्षमता बताने के लिए। शक्ति यानी कि पावर, योग्यता यानी कि एबिलिटी, क्षमता यानी कि कैपेसिटी, इनको बताने के लिए हम कैन यूज करते हैं। For example, I can swim, मैं तैर सकता हूं। ये मेरी योग्यता कहिए या क्षमता कहिए कि मेरे अंदर योग्यता है तैरने की या मेरे अंदर क्षमता है तैरने की। He can speak English, वह अंग्रेजी बोल सकता है, यानी कि उसके पास अंग्रेजी बोलने की योग्यता है, एबिलिटी है। She can run fast, वह तेज दौड़ सकती है, यानी कि उसके पास इतनी शक्ति है कि वह तेज दौड़ सकती है, उसके पास इतनी पावर है, उसके पास इतनी क्षमता है कि वो तेज दौड़ सकती है। तो जब भी कहीं हमको किसी की शक्ति या योग्यता या क्षमता को दर्शाना हो, उसकी पावर, एबिलिटी या कैपेसिटी को बताना हो, दर्शाना हो, वहां पर हम कैन का यूज करेंगे। ध्यान देने वाली बात यह है, ये मॉडल ऑक्सिलरीज हैं और मॉडल ऑक्सिलरीज में इनके साथ कैन के साथ वर्ब, मेन वर्ब का फर्स्ट फॉर्म आता है। क्या आता है? जो भी मॉडल ऑक्सिलरीज हैं यानी कि जो भी मॉडल्स हैं उनके साथ वी वन यूज होता है, वर्ब का फर्स्ट फॉर्म, वर्ब का second form, third form, fourth form और फिफ्थ फॉर्म यूज नहीं होता है। ये ध्यान देने वाली बात है। यानी कि जब भी हम मॉडल यूज करते हैं तो हमारा सेंटेंस का फॉर्मेट क्या हो जाता है? पहले सेंटेंस में सब्जेक्ट आएगा, फिर मॉडल आएगा, जो भी मॉडल हम यूज करते हैं, फिर उसका वर्ब का फर्स्ट फॉर्म, फिर उसके बाद ऑब्जेक्ट।
अगर यही, ये हो गया अफर्मेटिव सेंटेंस के लिए। अगर ये नेगेटिव सेंटेंस हो तब फॉर्मेट क्या हो जाता है? I can not swim, he can not speak English, she can not run fast. यानी कि क्या फॉर्मेट बनता है? Subject plus modal plus not plus verb का फर्स्ट फॉर्म प्लस ऑब्जेक्ट। ये हो गया नेगेटिव सेंटेंस का स्ट्रक्चर। अगर ये इंटेरोगेटिव रहता तब क्या हो जाता? Can I swim, can he speak English, can she run fast. It means पहले मोडाल, फिर सब्जेक्ट, फिर वर्ब का फर्स्ट फॉर्म, फिर ऑब्जेक्ट। और अगर ये इंटेरोगेटिव नेगेटिव सेंटेंस रहता तब क्या हो जाता है? Can I not swim, can he not speak English, can she not run fast. यानी कि क्या हो जाता है? ये modal plus subject plus not plus verb का फर्स्ट फॉर्म प्लस ऑब्जेक्ट। लेकिन can plus not का शॉर्ट फॉर्म अगर लेते, can plus not का शॉर्ट फॉर्म कांट हो जाता है ना, तो ऐसे केस में क्या हो जाता है? ये सीधा can't I swim, can't he speak English, can't she run fast, ऐसे हो जाता है। यानी कि सब एक बार फिर हमको नॉट लगाने की जरूरत नहीं पड़ती। इसी तरह से परमिशन के लिए, परमिशन लेना हो या परमिशन देना हो, क्या करना हो? परमिशन लेना हो या परमिशन देना हो, दोनों के लिए ही can use होता है। For example, can I go now, कभी मैं जा सकता हूं, ये परमिशन लेने के लिए यूज हुआ। जवाब क्या मिला? Yes you can go now, हाँ तुम अब जा सकते हो। परमिशन लेने के लिए can यहां पर यूज हुआ, यहां परमिशन देने के लिए can use हुआ। नेक्स्ट है सैद्धांतिक संभावना, यानी कि थ्योरेटिकल पॉसिबिलिटी बताने के लिए can का यूज होता है। थ्योरेटिकल पॉसिबिलिटी, सैद्धांतिक संभावना, है ना, यानी कि प्रैक्टिकली हो भी सकता नहीं हो सकता, मतलब थ्योरेटिकली ऐसा होता है, थ्योरी के अनुसार, सिद्धांत के अनुसार ऐसा होता है, वो वाली संभावना बताने के लिए can का यूज होता है। For example, anybody can make mistakes, कोई भी व्यक्ति गलतियां कर सकता है।
Electricity can be dangerous, electricity यानी कि विद्युत खतरनाक हो सकती है, ये थ्योरेटिकल पॉसिबिलिटी है, इसीलिए यहां पर कैन का यूज हुआ। देन है आदत या स्वभाव बताने के लिए, किसी इंसान की जो हैबिट है या उसका जो नेचर है उसको बताने के लिए कैन का यूज किया जाता है। For example, a saint can harm no one, एक संत किसी का नुकसान नहीं कर सकता। ये एक संत का स्वभाव है कि वो किसी का नुकसान नहीं कर सकता, या यह एक संत की आदत है कि वो किसी का नुकसान नहीं कर सकता। The police can harass an innocent person, police एक निर्दोष व्यक्ति को भी हैरास कर सकती है। ये पुलिस की आदत है, यह पुलिस का स्वभाव है, उसका हैबिट है, नेचर है कि एक निर्दोष व्यक्ति को भी वो हैरास कर सकते हैं। तो जहां कहीं भी किसी की आदत या स्वभाव जताना हो, हैबिट या नेचर बताना हो, वहां पर कैन यूज होता है। कैन का एक डिक्शनरी मीनिंग होता है सकना। इसका अर्थ यह है कि जहां कहीं भी सेंटेंस में सकना का सेंस आए वहां पर हम लोग कैन यूज कर सकते हैं, क्योंकि सबका अर्थ यही निकल रहा था। आई कैन स्विम, मैं तैर सकता हूं। ही कैन स्पीक इंग्लिश, वह अंग्रेजी बोल सकता है। शी कैन रन फास्ट, वह तेज दौड़ सकती है। कैन आई गो नाउ, क्या अभी मैं जा सकता हूं? यस, हाँ, यू कैन गो नाउ, तुम अब जा सकते हो। एनीबडी कैन मेक मिस्टेक्स, कोई भी व्यक्ति गलतियां कर सकता है। इलेक्ट्रिसिटी कैन बी डेंजरस, विद्युत खतरनाक हो सकती है। A saint can harm no one, एक संत किसी का भी नुकसान नहीं कर सकता। The police can harass an innocent person, police एक निर्दोष व्यक्ति को भी हैरास कर सकती है। सकना, सकती, सकते आ रहा है ना, सकता, सकती, सकते, ये सब सकना के रूप है ना, यानी कि जहां पर ये सकना का सेंस आए वहां पर हम लोग कैन मोडाल यूज कर सकते हैं। अब बात करते हैं हम कुड की। तो ये जो कुड है ये इसी कैन का पास्ट फॉर्म है।
Could क्या है? कैन का पास्ट फॉर्म है। इसका अर्थ है कि जहां कहीं भी पास्ट टेंस में यही सकना का सेंस देना हो या कि ये सारे सेंस देने हो जो अभी हमने कैन के लिए पढ़े, यही सारे सेंस यानी कि शक्ति या योग्यता या क्षमता बताने के लिए या परमिशन देने या लेने के लिए या सैद्धांतिक संभावना बताने के लिए या फिर आदत या स्वभाव बताने के लिए अगर हमें ये सेंस लेकर आना है पास्ट टेंस में, तो वहां पर कैन की जगह could हम इस्तेमाल करेंगे। कैन का पास्ट फॉर्म could होता है। For example, I could swim, मैं तैर सकता था। यहां I can swim, मैं तैर सकता हूं, प्रेजेंट टेंस है। ये हो गया I could swim, मैं तैर सकता था, ये पास्ट टेंस हो गया। यानी कि इसी कैन का यहां पर पास्ट फॉर्म could हुआ है। ये जहां प्रेजेंट टेंस है वही ये पास्ट टेंस है। ये सारे जो यूजेस हमने देखे हैं यहाँ पर, ये सब के सब यूजेस हमने प्रेजेंट टेंस में देखे हैं। प्रेजेंट टेंस, प्रेजेंट टेंस में हमने ये सारे यूजेस देखे हैं। अब इन्हीं सारे यूजेस के लिए पास्ट टेंस में कैन की जगह could इस्तेमाल करते हैं, क्योंकि कैन का पास्ट फॉर्म could होता है। You could go then, यहां था ना you can go now, उसी का पास्ट फॉर्म हो गया you could go then. Next है पोलाइट रिक्वेस्ट या परमिशन के लिए, जहां पर किसी से विनम्र रिक्वेस्ट करनी हो या परमिशन लेना हो या परमिशन देना हो, ऐसे केस के लिए could use होगा। जैसे could I go home now, बहुत पोलाइटली किसी से इजाजत ली जा रही है, परमिशन लिया जा रहा है, क्या भी मैं घर जा सकता हूं, तो वहां पर could आया है। तो जवाब भी could में ही मिलेगा, yes you could go now, हाँ तुम अब जा सकते हो। यहां भी परमिशन के लिए यूज हो रहा था कैन, यहां भी परमिशन के लिए could इस्तेमाल हो रहा है। यहां प्रेजेंट टेंस, यहां भी यह सेंस जो समझा रहा हूं यह भी प्रेजेंट टेंस के लिए ही है, पास्ट टेंस के लिए ये था, ये था पास्ट टेंस के लिए। अभी ये जो यूज मैं आपको बताया ये पास्ट टेंस के लिए नहीं, ये प्रेजेंट टेंस के लिए ही बताया हूं मैं यूज अभी के लिए। तो यहां क्या था कि नॉर्मल परमिशन किसी से ली गई, उसमें वो पोलाइटनेस नहीं थी, वो रिक्वेस्ट नहीं था, पोलाइट रिक्वेस्ट नहीं था, है ना। लेकिन यहाँ पर वो सामान्य था, जनरल था। यहाँ पर हम पोलाइट हो जाते हैं, हमारा जो रिक्वेस्ट होता है बिल्कुल पोलाइट, विनम्र रिक्वेस्ट होता है। परमिशन लेने का जो ढंग होता है वो भी पोलाइट होता है। पोलाइट परमिशन, विनम्र इजाजत लेने के लिए, आज्ञा लेने के लिए या फिर देने के लिए। उसी तरह से थर्ड यूज हो गया could का क्या, अनरियल कंडीशन में संभाव्य क्षमता का बोध कराने के लिए। अनरियल कंडीशन, अवास्तविक स्थिति, जो स्थिति वास्तव में नहीं है, उस अवास्तविक स्थिति में किसी संभावना को व्यक्त करनी है तब उसके लिए could का प्रयोग किया जाता है। For example, if we had more money we could buy a car. अगर हमारे पास और अधिक पैसे होते तो हम एक कार खरीद सकते थे। अब वी हैड मोर मनी, ये तो है नहीं ना हमारे पास मोर मनी अभी, ये रियल नहीं है, ये अनरियल होगा, अवास्तविक होगा। वास्तविकता तो यही है कि हमारे पास ज्यादा पैसे नहीं है। वास्तविकता क्या है कि हमारे पास ज्यादा पैसे नहीं है, यही सच है, यही रियलिटी है कि हमारे पास ज्यादा पैसे नहीं हैं। लेकिन हमने अवास्तविक कंडीशन ले लिया कि अगर हमारे पास अधिक पैसे होते तब हम एक कार खरीद सकते थे। तो ऐसा जहां कहीं भी हो अनरियल कंडीशन में संभाव्य क्षमता का बोध, वहां पर हमको could का प्रयोग करना पड़ेगा। तो आज हम लोग सीखे can और could का यूज। अगले क्लास में हम लोग सीखेंगे मे और माइट का यूज। Thank you.